लोहे की रॉड से वार कर पत्नी को मार डाला। मां की जान बख्शने की गुहार लगाते रहे बेटा बेटी। shivpuri जिले के बमौर कला थाना क्षेत्र के खीरिया गांव में एक बेरहम पति ने अपने बेटे और बेटी के सामने अपनी पत्नी के सिर पर लोहे की रॉड से कई बार कर उसे मौत की घाट उतार दिया। इस दौरान बेटा और बेटी अपनी मां की जान बख्श देने की गुहार लगाते रहे, लेकिन पिता ने एक नहीं सुनी। पुलिस ने आरोपी पति को गिरफ्तार कर हत्या की धाराओं में मामला दर्ज कर लिया है। घटना शनिवार शाम की है। बेटा बोला, मां ने सामने ही दम तोड़ दिया। मृत महिला के बेटे 22 वर्षीय मेहरबान आदिवासी ने बताया कि शाम चांदी की करधौनी के एक हिस्से को बेचने को लेकर पिता सन्नू आदिवासी और मां गुड्डीबाई 50 वर्षीय के बीच विवाद हुआ था। फिर बाद में रात में सभी खाना खाकर अपने कमरे में सोने चलते गए थे। मां मैं अपनी बहन सोना आदिवासी अलग कमरे में थे। बेटे ने बताया कि थोड़ी देर बाद रात करीब 11 बजे मां के चीखने की आवाज़ आई। इसके बाद हम दोनों भागकर उनके कमरे पर पहुंचे। मां जमीन पर पड़ी हुई थी और पिता के हाथ में लोहे की सब्बल थी, जिससे पिता मां के सिर पर एक के बाद एक वार कर रहे थे। पिता को रोकने का प्रयास किया था, लेकिन पिता नहीं माने। उन्होंने मां की हत्या कर दी। मेरी मां गुड्डी बाई ने मौके पर ही तड़प तड़प कर दम तोड़ दिया। बमौर कला थाना प्रभारी पुनीत वाजपेयी का कहना है कि सूचना मिलते ही आरोपी सन्नू आदिवासी को घर के पीछे खेत से गिरफ्तार कर लिया है। आरोपी के खिलाफ हत्या की धाराओं में मामला दर्ज कर लिया गया है।